नमस्कार दोस्तों आज ब्ल्यूपेंटर के रूप में शरत भर्दवाज आपके सामने हैं बड़े ही सोबागी की बात है मेरे लिए और अगर मैं आपको दिख पा रहा हूं या आप मेरे को अच्छे से सुन पा रहे हैं तो एक बार प्लीस किसी भी आइकन बेल से मुझे एक सुबाग्य की और दुरबाग्य दोनों की बात है कि पहले वार एक तो सुबाग्य की ये बात है कि उचांक के बेहां दल्ले मुझे आप सब लोगों के से ओननाइन होने का मौका मिला करति की एक तरफाबात ह्या में सुन पारे हुझे मैं आपको यहां से लाइफ अपनी जीवनी बता पा रहा हूं उम्मीद है कि आपको मेरे बारे में कुछ जानतरी सुनके बड़ा अच्छा लगेगा मेरा बचपन उदेपूर में निकला है जो कि जीलो की नगरी उदेपूर आपने नाम सुना होगा और साथ ही बचपन में आप लोगों के पास में तो काफि सारे लोग रहें बचपन में और में जितना भी पेंटिंस कारण भो था कि होड़ा सके तो यहां देख़ए हैं साथ मेरा जो बचपन था वो उदेपूर में निकला तो तो उसी के साथ साथ, Blue जो रंग मेरे पेंटिंग में आया, वो बच्पन में नील के रूप में आया, जो कपड़े बोलने वाली नील होती है, उससे मैं काफी बच्पन में खेलता था, उनसे काफी सारी आकरदिय बनाता था, उन दिनों मेरे आर्थिक परिवार की हालत भी इत विद्धी किस्म का बच्चपन जो मेरा रहा तो फादर ने धीरे धीरे बिजनेस विल्डप किया उनकी ख्वाइश थी कि मैं उनका बिजनेस अच्छे से समभालू मेरे मेरे खयाल दे कि मैं क्यों ना एक नामी पेंटर बनू तो वही सब करते-करते मुझे राजस्तान इस्क सिकलो फार्ट एक साल पूरा वेे सट में एक राजस्तान इस्किल उज्ड पौचा जहांगे नाम चीन शेकावत एक आर्टिस्ट से उनसे गुजारिश कर से उनसे इनोगरेशन करवा के दबल्यू पेंटर की पहले नाम की पहली एक्जिबिशन मैंने वहाँ पर लगई तो एसी अने को चीजे मैंने वहाँ पर गी अब आपको मैं जन्नी बताता हूँ कि जब मैंने स्कूल फार्ट जेपूर में कदम रखा तो वहाँ मेरी मुलाकात कई नामचिन आर्टिस्टों के साथ साथ सीनियर्स कई जूनियर्स जो की नो डाउट मुझसे ज़्यादा अच् इतनी भीड में अपना नाम केसे कमाएंगे तो मैंने एक आइडिया लगा है मैंने कुछ करना पड़ेगा लोग मेरे अंदर क्या कमी हो मुझे कैसे पता लगेगा तो मैंने जो पेंटिंग्स की एक्जिबिशन करी तो उससर में मुझे पता था कि अभी बहुत ज्यादा हम तो मैंने उस बीच में अपने आपको खोजा कि मैं ऐसा क्यों नहीं क्या कारण रहा कि लोग मुझे टेलेंटेंड नहीं मान रहे तो मैंने 5-6 मन्त में लिंका बुक अफ रिकोर्ड्स का एक आर्ट वर्क और क्रियेट किया जो कि 2008 में लिंका बुक अफ रिकोर्ड्स में शामिल हुआ उससे मेरा फेम थोड़ा काफी बड़ा देन आफ्टर कि अपर मुझे वर्ल्ड आर्ट इरानीज और बाहर के विदेशी लोग जो मेरे क्लासमेट्स रहें वहां पर खूब सरे पढ़ते थे वो मेरे संपर्ग में आए और उन लोगों से मेरी जान पेचान हुई और उनके साथ मैं मेरे को पढ़ाई करें तो महां से मैं पुरे व इवन में बहुत ज्यादा जुड़ा हुआ है जब बहुत ज्यादा मैंने कभी इत्तफाक में जो मेरी पहली पेंटिंग भी की मैं कभी भी गैलरी के पीछे या पोर्फोलियो से लेके कभी भी मैं ना जा पाया ना मेरे को प्रेजेंटेशन स्टाइल मुझे पता था कि जल करना था मुझे ही अपने आपको निकालना था तो वही सब करते करते जब एक बार बोंबे से में एक्जिबिशन देखके लोड रहा था आप बिलीव नहीं करेंगे सेगेंड प्लास जो जनरल कोच होता है उसके अंदर एक गैलरी के परसन से मेरी मुलाकात हुई और उन्हों ने मुझे एक विजिटिंग कार्ड दिया कि आप आपकी पेंटर हैं यहां पर आईए हम पेंटिंग सेल करते हैं मैं शर्मा शर्मी के वारे दो सब्ता तक वहां तो तो मैंने उनको पेंटिंग दी आप एक सब्ता बात फोन आता है कि आप इसको फ्रेम करवा के लिए करिये हैं आप बिलीव नहीं करेंगे उस समय इतना ज्यादा पोकेट बनी होता नहीं था बट फिर भी मैंने इंमत करके छेस्सो शासु रुपी कि उसकी फ्रेम कर वाई और वह वहां कर दी एक सब्ता बात फोना है कि आपके पास इससे बड़ा पेंटिंग है क्या मैंने तीन बाई चार फिट का कभी केंवास पेंटिंग नहीं पर उपको जानके हिरानी होगी कि आज मेरे बहुत सारे इंट्रीव आ चुके हैं कितनी सारे चैनल्स पे कितनी सारी एफम पे रेडियो पे पर उचान एक पहला ऐसा मंचे जहां पर मैं पर्सनली पहली बार लाई वो रहा हूं यह मिली एक बड़ी ग्रेटनेस बात है कि उचान के ओर से यह मुझे पहला मौका मिला और इसके साथ साथ मैंने वहां पर पेंटिंग्स दी एक सब्ताबाद में फोन आता है मेरे पास कि शरती नहीं नहीं आपकी पेंटिंग्स ऐसा है कि बहुत ज़्यादा प्राइज हैं हम आपको 20,000 इसका फर्स्ट ताइम देना जाता है वह मेरा फर्स्ट आटवर्ट था जिसके मुझे रोजी रोटी के हिसाब से या जो भी आप बोलते हैं आपसे 20,000 उन्होंने बोले मैंने हिम्मत करके उनका नेरी फर्स्ट आटवर्ट के 21,000 का मैंने चेक लिया वहां से मेर प्रेंटिंग्स किया, खुब सारे इंटरनेशनल शो जो जूरी मेंबर बना, चेरिटीज में मैंने प्रेंटिंग्स दी, इवन कई बार इत्वाक से अभी इतना जर्णी हो गया कि जो नियू कमर्स बच्चे हैं कई बार वो आते हैं मेरे इस्टूडियो पे और वह बोलते पिएश्डी के लिए आप बोलेंगे तो शायद आपकी खुद के जीवन के रस्ते रुख जाएंगे तो बड़ी चीजें होती है बट फिर भी इन सब के बीच में बैंगलोर में मेरे को अच्छा मोका मिला वहां पर मेरी अपॉर्चुनिटीस बहुत रही उसके बाद में अमेरिकन जरनल एक बड़े विदेशी जो कलाकार हैं वो कभी बी उम्र दराज नहीं देखत हैं हम लोग अभी प्रोफेशनलिजम में नहीं है हम लोग अभी भी यह देखते हैं कि जब तक उम्र नहीं होगी जब तक हम आर्टिस में केलाइंगे तो लोग अभी एक à시लिंग भी हम करते हैं आज में जो भी कर पा रहा हूं नोन पोलिटिकल बेग्राउंड नोन क्या बोलते हैं पेंटर्स बेग्राउंड मेरे खांदानी जो कुछ भी नहीं तो में जो भी कर पा रहा हूं वह मेरी मेहनत से और मेरी आर्टवक्स से कर पा रहा हूं जो भी छूपा रहा ह अमेरिकन जेनरल में मेरा एक बहुत बड़ा आर्टिकल अमेरिका के अंदर आया उसके अंदर पूरी एक जीवनी आई उससे मुझे काफी अप्रोच मिली दूर दर्शन छोटे-छोटे चेनल्स पे छोटे-छोटे लाइब कर्स कई बार आते हैं बड़ पहली बात मुझे जो जहां आज तक पॉर्टफोलियो में एक भी लाइब रिकोर्डिंग गया है एक भी इंट्रिवी मेरा नहीं हुआ था डायरेक्ट फर्स्ट चांस मुझे दूर दर्शन ने दिया तो वह में लिए बड़ी बात थी कई जगों पर मेरे नाम जुड़ें जैसे मेरा डेट बर्थ 25 अक्टूबर है तो 25 अक्टूबर पिकासो का भी डेट बर्थ रहा है मैंने कभी भी मना नहीं किया मुझे जिस भी तरीके से समाज से जो भी जैसे भी जोड़ना चाता है मैं उससे जुड़ने की हमेशा तयार रहा है एक एस्ट्रोजर का फोन आया कि हम लोग भी को यूट्यूब चैनल बना रहे हैं और हम लोगों की इस मेटिटे उसकी हिसाब से थियूरिक हिसाब से आपका 25 डेट बर्थ है आपको पिकासो के पुर्णा जन्म है मुझे लगा कि I don't think so but whatever अगर मेरे नाम से या मेरे इस इंट्रल लिंक से आपके YouTube चैनल को फाइदा होता है क्योंकि आटिस्ट का एक काम ही लोगों को फाइदा पोजाना है आटिस्ट दुनिया में इतनी रिस्क से जो पेंटिंग करता है तो मैंने उसके लिए आमे बरी उन्होंने YouTube चैनल पे काफी चारव प्रचारित किया क काफी सारे क्रिटिक्स क्रिटिसाइस उस पर हुआ कि यह कैसे वह कैसे मैंने उसको नजर अंदाज करके मेंगा कोई बात नहीं बदनाम हुआ तो क्या हुआ बदनाम तो हुआ उससे आगे बड़े अभी कुछ दिन हो पेले मेडिटेशन जो एक बहुत आध्यात्मिक पूरे छवी भारत की अभी पूरे वल्ड में बन रही है तो मेरे मुझे हमेशा से वह रहता है कि क्यों नहीं मैं एक ठेले पी गैलरी पेंटिंग्स लेकि गैलरियों के पास में बार बार नहीं बढ़ता हुआ मैं अपनी एक इं हाजी तो मेरे मेरे दिमाग में यह रहता है कि क्यों ना गैलरी के थुरू पेंटिंग्स ना बेच करके मैं अपनी वर्सेटाल इमेज बनाओ बले ही मैं ब्लीव कलर्स पेंटिंग्स में करूं पर उसके साथ साथ लोगों को डिफरेंट चीजों में नए नए आयामों में यानि लोग मेरे को अगर ओनलाइन देखे या मेरी प्रोफाइल ने देखे या मेरी जड़नी देखे तो लोगों को इंस्पिरेशन मिले मोटिवेशन मिले और एज आर्टिस्ट कुछ ने कुछ नया अनुभव उनको हो तो मैंने ऐसे मेडिटेशन के उपर अभी डारेन सं मुजिक बनाया उसके उपर साथी फिल्म फैस्टिवल्स में मैं पेंटिंग्स लेके गया जहां पर की मेरे उपर बात हुई काफी सारे डिस्कॉशन्स हुए फिल्मी दुनिया से मेरी काफी इच्छा रही है मैं अपनी पैंटिंग्स को फूचर भी जोड़ू तो सागर सर festival में सूरत में रहा तो उन्होंने की कमरे में हम लोग रहते थे तो दो दिन मेंने उनके साथ बिताए तो उन्होंने एक painting पर sign था तो कई बार मैं मैंने उन से discuss करा कि sir में ऐसासी मेरे एक philosophy है कि मैं बच्पन में Blues से काफी इंस्पार था तो उन्होंने कि मेरी नजर में ऐसा नहीं होता है कि सिर्फ आप कलर के इन्वास लें और दो पेंटिंग बना दें और फिर उसकी फोटो को गैलरीस पे भेजते रहें भेजते रहें और ठीक है कभी कबार आप उसमें फेस्बुक पे लिख दें कि यह सोल्ड हो गया है और आपको बहुत है क्योंकि अगर हम खाली बस उसी दुन में लग जाएंगे तो हम शायद सादगी से आर्ट नहीं कर पाएंगे फिर अभी कुछ दिनों पहले जवार कला केंदर ने एक राजस्तान का मास्टर पेंटर्स करके एक शो किया जिसमें कि कुछ दिन पहले यहां के मिनिस्टर बी क्योंकि वह ब्ल्यू पेंटर है वह मैं उसको अपने जीवन का सबसे बड़ा मानता हूं वहां पर बीडी कल्ला जी नौड आउट मिनिस्टर्स केटेग्री थी बहुत इजीली फटाफट फटाफट जा रहे थे मेरे सीनियर्स मेरे गुरु जन काफी सब लोगों की पेंट गेलरी लाश्ट एक दो साल पेले ललितकला अकादमी की तरफ से राजस्तान का 147 एक बड़ा शो गया उसमें मुझे चुना गया बड़ी बात थी वो भी अपने आप में शक्ति बर्मन जी अभी दिल्ली में मिलाकात हुई मेरी उनसे मैंने उनको मैं अभी तक छूर नहीं से इसकी सारी फिलोसोफी आप मेरे प्रोफाल्स पर जाके देख सकते हैं जूरी मेंबर बना मैं कभी भी यह नहीं सोचता हूं कि मेरा नाम अगर इतना बड़ा हो रहा है क्योंकि मेरे पास कई बार कोल्स हाती है कई गुरू जन की कई सीनियर्स की क्या शरद यूर सेलिबर कर रहेंगे तो फिर मुझे से प्यार की कौन करेगा तो मुझे लगता है कि यहां जहां लोगों को लगता है कि मेरे वह ज़रो थे तो मुझे लगता है कि शायद मुझे उनसे जुडबना चीह तो अभी चिल्डरंज का एक जूरी के लिए मुझे बोला गया है कि आपको जूरी बनना है आप बच्चों की चुटे चुटे बच्चों की आप आर्ट सेलेक्ट करेंगे मैंने का बच्चे तो अपने आप नायाब आर्ट वर्थ करते हैं लेकिन अगर फिर भी मुझे उनको चुनने का मौका मिलेगा तो मुझे जरूर करूंगा बहु है और उनके बारे में आप मुझे आप मेरे भारे में उनको बता इनोग्रेशन करवाना चाहें बड़ी बात हुई राजस्तान में बहुत सारे आर्टिस्टों को बड़ा लगा कि यह इस उम्र में इनोग्रेशन कर रहा है बट मेरे गुडविल ने मेरे को कहा कि मैंने इतनी मेनत की है मैं क्यों नहीं कर सकता हूं अगर पीछे के लोग आप म में जरूरी तो नहीं है कि मैं बड़ी डाड़ी रखों चोटी रखों बड़े बाल रखों या उम्र का इंतिजार करूं फिर मैं किसी से पर्मीशन लूँ कि सर मैं आप क्या इनोग्रेशन करने लाइक हूँ और मुझे नहीं लगता है कि शायद कभी कोई कहेगा कि यू आ इनोग्रेशन किया इनोग्रेशन किया दैन आफ्टर कई फेमस लोग है इंसांग सोंग है कोरियन आर्टिस्ट है और टैड बेरर इस्राइल से हैं वो लोग आए उन्होंने मेरे इस्टूडियो में विजिट किया ऐसी जब बाते होती है तो बड़ा अजीव लगता है कि कि दे आर वेरी सेलेक्टिव पीपल्स दे आर वेरी व्याइपी और जब वो एक दिन के लिए आदे दिन के लिए उदेपूर में या कहीं पर आ रहे हैं और उसमें भी वो मुझे ढूंड रहे हैं तो मेरे को इतनी गूड फिलिंग आती है इस ब्यूटिफुल फिंग फॉ कवर पेज मेरे बने राजस्तान साहित्य अकादमी की मदू मती करके एक एडिशन आता है उस पर कवर पेज मेरा चुना गिया बड़ी बात हुई साहित्य के कई लोगों के नामचीन लोगों के मैं आपको ट्रूली बताओ मैं बच्पन में पड़ाई में बहुत कम जोर रह देंगे उस से के थूर राजस्तान या इंडिया पुरे वर्ल्ड के नामचीन और पड़े लिखे लोगों के बीच में जाने का मोगा मिल जाएगा तो और आज नो डाउट मेरे पास में अगर शायद यह आइडेंटी नहीं होती तो इसके अलावा मेरे पास कोई ऐसा चांस में गई इर्शाद कामिल बॉलिवुड राइट लिरिक्स राइटर है एक बार देली में उनके साथ पुस्तक वीमोचन था तो उनके साथ वीमोचन हुआ तम मुझे पहली बार पोईट्रीज की समझ आई कई ऐसे बड़े शोस रहें जहां मैं मैंने आपको बताया कि इत्तफाक का तालुक मेरी जिन्दगी से बड़ी बड़ी बात है तो एक मेरा बड़ा फेमस आर्ट वर्क है डबल्यू एलिफेंट जो की सोला भाई सोला फिट का बहुत बड़ा सरकल के नवास है जो की लिमका कीरेटर्स की लोबी से होता हुआ वो सेलेक्ट हुआ रोज आमेर करके जैगड फोर्ट में जहां पर शारुक खान और काफी बड़े लोग हस्तियां वहां पर आई थी तो रातो रात मेरे पास कोल आता है कि इन नाइट यू केम इन जैपूर और डिस्पले यूर वहां मेरे आर्ट वर्क्स गया दूसरे दिन जब न्यूज वगरा में सब जगे पर वह आया तो लोगों को बड़ा अजीब लगा कि यार सीनियर मौस्ट आर्टिस्ट जो पूरे इंडिया से वहां पर एक्जिबिट हो रहे हैं उनके साथ में इसको एक्जिबिट करने का म मुझे मिला वह इस रूप में मिला कि लास्ट 10-15 यहर से मेरी पूरी कोशिश थी मैं चाहता था एक मेरा चोटा सा सपना था कि मेरे फादर मदर को मैं फर्स्ट टाइम फ्लाइट में बिठाओं बट जब मुझे कोई बड़ा अचीवमेंट मिले तब मैं बिठाओं तो मैं से चांसेज भी बने कई बार ऐसा लगा मुझे कई बार मेरी खुद की गलतियों से वह अचीवमेंट रहा या किसी भी कारण से रहा देन आफ्टर जब ललितकला अकादमी का राज्य सम्वान मुझे मिला वह मेरी बड़ी बात थी तो मैंने फ्लाइट से फादर मदर को म्यूजियम में मेरे बहुत कलेक्शन रहें यह सोबाग्य मेरा एक आर्टिस्ट मैंने जैसे आपको मैं बता रहा हूं कि एज आर्टिस्ट मेरा अनिको जगे से जुड़ने की रवो रही है उचान ओके और विवर्स फूल लाइक तु सी और सम आफ यूर देखिए पैंटि भी आपको आप देख पा रहे होंगे एक गनेशा करके मैंने एक आर्टवर्क किया है और ब्ल्यूज में ही मेरे सारे आर्टवर्क रहते हैं बाकी पैंटिंग्स काफी सारी आप मेरी ओनलाइन और सब जगे देख सकते हैं आप चाहें तो मुझे मेसेज करें मैं आपको सब्सक्राइब क्राइब कलेक्शन्स हो तो इसी के साथ साथ हैविटेट देली में मैंने शोड़ किया कि दिली में समयां ब्ल्यूज करके उसमें भी उसमें एक बार आपने अगर नाम सणा जो नैवल तुली जी जो के इंडियंस काफी आथ कलेक्टर्स रखते हैं बाए ल क्यूरेटर्स से उनसे मेरी जान पेचान हुई उनको मेरी पेंटिंग्स इतनी पसंद आई आज भी वो लोग तच में हैं वो लोग नो डाउट ओशियांस इस वेरी बिग थिंग बट उन लोगों के जो इतने भी जूर गैलरी पीपल्स थे उन लोगों ने मेरा काम पेंटर कब बना या मुझे कैसे टाइटल मिला देखिए बच्पन में नील से करता था लेकिन मुझे इतना अंदर से यह फिलिंग नहीं थी कि मुझे को एक टाइटल टिक नेम बनना चीए वो पहली निकनेम जो मुझे एज ब्ल्यू पेंटर एक टाइम सोफ इंडिया की एक निउस रिपोर्टर आई थी उन्होंने मुझे बोला शरद यू आर ब्ल्यू पेंटर फर्स्ट टाइम उनके मुह से मैंने यह शब्द सुना था और उन्होंने पहली बार टाइम सोफ इंडिया की निउस आर्टिकल पे बोईन ब्ल्यू करके मेरा एक आर्टिकल छापा था जो कि दूसरे दिन आया और काफी अच्छा लगा मुझे तो तब जाकि मुझे लगा कि जो भी मैं कर रहा हूं वह इस से इंट्र लिंक है महां से ब्ल्यू पेंटर की जर्णी ओफिशल रूप में निक नेम के साथ स्टार्ट हुई मौस्को आर्ट बिना ले और सब जगे फिर बाद में फिर जितना भी डाटा और जितना भी ओनलाइन था वहां पर आने लगा भारत भावन भुपाल कोलेज से मेरे को जब जिन दिनों मैं स्कूल ओफ आर्ट कोलेज में पढ़ता था भारत भावन भुपाल भी जाने का मौका मिला वहां के आर्टिस्टों को जाने का मुका मिला भारत के लगभग सभी प्रांतों में मुझे आपके वहां जाके और एक नौटी सी मेरी आदत ये रही है जब भी मैं किसी केम्प में जाता था तो सबसे आदा मैं घूमता था भारत बहुन गया पूरा एमपी घूमा ये चोला मंदल गया चेन्नी एक बार आठ केम में तो पूरा चेन्नी और पूरा रामेश्वरम आप देगे घूमने का शोकिन ऐसा रहा हूं कि मैं जब किसी केम्प में जाता था तो कई बार मैं वहां जाके देखता था कि कौन सी ट्रेन कब से सबसे दूर कौन से जा रही है तो फिफ्टिन डेस का आठ केम पे तो दो दो तीन दग में घूमके जाता था तो लगबग ऐसे करते करते मैंने पूरा इंडिया देखा भारत बहुन देखा जे रंगम एक बड़े अच्छे फिल्म एक्टर है मकरन देश पांड़े आप उनके साथ में मेरी फोटोज और कई सारे डाटास भी आए मकरन देश पांड़े जी जब जेपुर में आये थे जरह हम लोग एक ही जे रंगम करके कारिगरम में साथ में थे उनको मेरी पेंटिंग्स बहुत पसंद आई नो डाउट वह भी बहुत अच्छे आर्टिस्टिक रहे उनसे मिलके भी एक डिफरेंट फिलिंग्स आई उनका भी सेम फिलिंग्स थी कि शरत तुम अपनी पेंटिंग्स को कहीं ने कहीं फिल्मों से जुड़ो तीन आज एक जैसे कि आज काफी मेसेज़ आए आज एक मदर डे करके एक स्पेशल है मेरी जिन्दगी में तीन वोमेंस का बड़ा योगदान रहा है एक तो वो मा जो मेरे को इस दुनिया में लेके आई दूसरी वो मा जिनकी वज़े से मैं आज एज आर्टिस्ट आप लोगों के सामने हूँ एज पेंटर हूँ और वो है मेरे स्कूल की टीचर सुजाता शर्माजी देखे एक खास बा सब्सक्राइब उदेपूर MLS University से भी हुई है जेपूर School of Art से भी हुई है और Master Bangalore चित्रकला पढ़िशत से भी हुआ है पर मैंने अपने जीवन का गुरू बहुत सादगी से अपने स्कूल का टीचर सुना है उसका कारण यह है कि आज मेरी एक भी छोटी सी भी उपलबद से और अपनी मेनत से तैय करनी है तो मुझे मैं रेस्पेक्ट सभी लोगों की करता हूँ बट मैं किसी भी तरीके से कोमर्शल यूज अपने गुरू का नहीं लेना चाहता हूँ तो मैं क्योंकि उन्होंने पहली बार स्कूल टाइमिंग और शायद ही मैं ऐसा समझता हूँ कि आज के दोर में शायद ही ऐसा कोई परसन होगा जो की एज जो की थोड़ा फेमस हो रहा है और जो की एज टीचर अपने स्कूल के टीचर का कोई नाम लेता है बाकि अदर वेज जहां भी देखता हूँ मैं सब यही बोलते हैं हम वहां से हैं हम यह हैं ठीक है उनका अपन मेरी रही है बाकि आप अगर कुछ पूछना चाते हैं तो मुझे खुशी होगी यह एक छोटी सी ब्रीफ जर्णी में आपको बताई है और एक आर्टिस्ट जैसा की एक अपने आप में काफी रंगीन होते हैं तो मैं आपको एक थोड़ा सा पर्सनली मेरा व्यूस बताना चाहूंगा जो मेरी वाइफ हैं वो राजस्तान स्कूल फार्ट में मेरी क्लास्मेट भी रही हैं और वो काफी उन्होंने मेरी पूरी जर्णी देखी और आज वो मेरे साथ में हैं और वो भी पेंटिंग्स के अंदर फर्स गर्ड लेक्षरा रहें तो उनका भी मुझे बह बहुत ही तरह मेरे जूनियर भी रहे बहुत ही आच्छा दोस्त रहा है अजमेर से योगेश करके है एक फ्रेंड है अजिद करके हैं जेपूर से अविनाश करके हैं तीनो ए हैं तीनो एफ और एपल टॉप पर हैं एक वालिटी है तीनों की तो तीनों मुझे कभी भी बहुत ऐसा फिल कभी नहीं करवाते हैं कि वो लोग कि बहुत बड़े आर्टिस्ट हो तुम या तुम्हें आपका वो हमेशे यह बताते हैं दूसरों के बाकी है और अभी तो मुझे बहुत काम करना है तो मैं यही चाहूंगा कि अगर आप लोगों के कोई क्यूशन्स हों क्योंकि मैं यह देख पा रहा हूं तो मैं चाहूंगा कि आप लोग लिखें अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं अदर्वाइज आप आपने लिखा है और शेर यूर लिंक्स प्लीस सेंड यूर लिंक्स आइवल शेर नो प्रोब्लम मैं इसी के अंदर आपके शेर करूंगा कुछ लिंक्स और बाकी आप गूगल पे जाएंगे तो आपको काफी सारे इंट्रूज मेरे देखने को मिलेंगे जहां पर मैंने मेरी जरूनी के बा और भविश्य में मिलते रहेंगे कि आपने उस दिन बड़े-बड़े नाम लिये थे अभी आप सिद्ध करो तो मैं इन सब चीजों के लिए हमेशा तैयार हूं तो और बाकी कि यूर विल्स लाइक तो सीयों वर्क ओके नाइस सेशन फॉर फैंप सु प्लीज हो यूँ पोजिटिव सजेशन थैंक यू एंड देखिए पेंटिंग्स का मैंने आपको एक आर्ट बताया है और फिर भी आप अगर और भी पेंटिंग साते हैं बट क्योंकि मेरी पेंट करना इजी होगा नहीं वेठका बट कोशिश करते हैं एक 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 आर्ट वेर्क में आपको दिखाना चाता हूं जो कि मैंने अभी कुछ दिन पहले किया है चली मैं इनोग्रेत आप से ही करताँ इप जो दिन बाद मैं यह आइपशॉम में आपको नजर आएगा बट एक एक नट पकड़िए देखिए एक सेकेंड इसमें हाँ एक सेकंड बस आगया यह आटवर्क है यह मेरा अब एक तरीका है नया ब्ल्यू ब्ल्यूज को अंडर वोटर सीरीज में काफी सारा आप देख रहे हैं यह पूरा एक यह आटवर्क में अभी जेश्ट किया है तो यह आपको कुछ दिनों बाद एक शो में नजर आएगा हाँ जी तो आइटिंक हम लोग फिनिश करें इसको अभी किसी को कुछ आप पूछना चाहते हैं या कुछ भी तो तो काफी सारी जर्णी से इसके अलावा बहुत सारी बाते हैं और भी चीजें हैं बट अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो मैं बॉल सकता हूं अधर्वाइज मैंने काफी कुछ आज आपको बताया है तो मैं चाहूंगा कि फिनिश करते हैं थैंक यू सो मच थैंक टीम मेंबर्स और विश यू अगैं अभी मोधर्स दे थैंक यू सो मुछ